आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न हमें दिया हुआ है कि ताप वृद्धि के साथ साम्य खाली स्थान में भी वृद्धि होती है, मतलब रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है, जो ये बताता है हमें कि किसी पदार्थ में ताप हम वृद्धि करते हैं तो साम्य कुछ दूरियाँ होती हैं उसमें वृद्धि होती है। ये पूछा जा रहा है कि किसमें वृद्धि होती है। तो यदि ताप वृद्धि की बात करें तो हमारे पास पदार्थ होते हैं। पदार्थ यहाँ पर किसी भी अवस्था पर हो सकता है, चाहे वो ठोस अवस्था पर हो, द्रव की अवस्था अथवा हम बोलते हैं गैस की अवस्था। ठीक है, तीन अवस्थाओं में हो सकती हैं। इसके लिए हम बात करते हैं कि ठोस अवस्था और द्रव अवस्था के लिए दोनों में जो उनके अणु होते हैं, यदि हम अणु की बात करें, अणु जो सबसे मूलभूत तत्व के रूप में परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं, तो परमाणु जो कण होते हैं, बहुत सारे कण जो आसपास मौजूद होते हैं, उनके बीच अंतरा आकर्षण बल होता है। इसे हम क्या बोलेंगे, यदि प्रत्येक परमाणु के बीच वह आकर्षण बल है तो उसे हम अंतरा परमाण्विक आकर्षण बल कहेंगे, परमाण्विक आकर्षण बल। और इस तरह यदि हम गैस की बात करते हैं इन्हीं आकर्षण बलों की, तो सबसे पहले आकर्षण बल के आधार पर हम यदि देखें तो ठोस में आकर्षण बल का मान सबसे अधिक होता है, ठीक है, जिससे वह मिलकर बनी होती है। और द्रव, द्रव जो जिस पदार्थों से मिलकर बनी होती है उसमें अंतरा परमाण्विक आकर्षण बल का मान ठोस की अपेक्षा कम होता है। परंतु यदि हम गैस की बात करते हैं तो गैस के रूप में यदि हमने ये कहा कि अंतरा परमाण्विक आकर्षण बल, आकर्षण बल का मान बिल्कुल नगण्य सा होता है गैस के लिए, ठीक है। तो देखिए ताप वृद्धि का इस पर क्या असर पड़ता है, किस आधार पर इसमें वृद्धि होती है, ये हम बोल सकते हैं। ठीक है, यदि हमने किसी भी पदार्थ की बात करी है तो पदार्थ को एक निश्चित आयतन पर ले लिया हुआ है। चलिए हमने कोई भी पदार्थ की बात करी है, पहले हम ले रहे हैं कि कोई पदार्थ जो होता है वो बहुत सारे कणों से मिलकर बना होता है। उन मूलभूत कणों को चलिए यदि हमने क्या बोला है, यदि हम उन्हें परमाणु कह रहे हैं तो उनके बीच की जो दूरी होगी उसे हम बोलेंगे अंतरा परमाण्विक दूरी। देखिए दो परमाणु यहाँ पर हैं हमारे पास, दोनों के बीच की एक निश्चित दूरी होती है जिसे हम औसत दूरियां कहते हैं। देखिए सभी की दूरियां तो बराबर नहीं होंगी, यदि जो दूरियां हैं उसे औसत के रूप में डी ए वी जी के रूप में प्रस्तुत करें, मतलब औसत दूरी के रूप में हम उसे प्रस्तुत करें, तो यहाँ पर क्या होता है, मान लीजिए यदि ताप वृद्धि की जानी है, ताप वृद्धि की जानी है तो उसके लिए क्या दिया जाएगा, देखिए उस पदार्थ को ऊष्मा प्रदान की जाएगी। ऊष्मा यदि हम उस पदार्थ को देंगे तो ऊष्मा देने से क्या होता है, देखिए कण जो हैं यहाँ पर मान लीजिए यदि ये ठोस अवस्था के या ठोस पदार्थ के कणों की बात है तो ठोस पदार्थ में क्या होता है, उनके बीच स्थिति होती है, बिल्कुल एक निश्चित स्थिति जहां पर वो एक निश्चित दूरी पर मौजूद होते हैं। तो उस स्थिति पर होने के कारण उनमें आणविक रूप से यदि हम परमाणु के रूप में बात कर रहे हैं तो यहाँ परमाण्विक उनके बीच स्थितिज ऊर्जा होगी, स्थितिज ऊर्जा।
अब जैसे आप उसे ऊष्मा देते हैं, ऊष्मा प्रदान करते हैं, तो जो स्थितिज ऊर्जा है वो अपने अपने स्थान पर जो आकर्षण बल का मान है वो सामान्यतः थोड़ा कम होते जाता है, कम होते जाता है। ये आकर्षण बल का मान कम होना किसके किसके कारण हो पाता है? यहाँ पर आकर्षण बलों का कम होना उसे ऊष्मा प्रदान किए जाने पर हो पाता है। ऊष्मा प्रदान हमने किया तो स्वाभाविक सी बात है कि उसमें ऊर्जा में वृद्धि होती है। ऊष्मीय ऊर्जा जो उसे मिलता है वो परिवर्तित होता है स्थितिज ऊर्जा से गतिज ऊर्जा के रूप में, ठीक है, परमाणुओं के लिए उनकी गतिज ऊर्जा के रूप में। गतिज ऊर्जा मतलब अब वह स्थायित्व की अवस्था में नहीं है अपनी जगह पर, अब वे अपने एक स्थान से दूसरे स्थान जाने लगते हैं। क्यों? ऊष्मा देने के पश्चात जो उनके बीच बंध भी होता है या परमाणविक आकर्षण बल होता है वो कम होता है। ये आकर्षण बल यदि कम हुआ, आकर्षण बल कम हुआ तो आकर्षण बल के कम होने से अब ये कण जो है दूर दूर आने लगेंगे और गतिज ऊर्जा इस प्रकार उसमें उत्पन्न होगी। गतिज ऊर्जा के कारण वो एक स्थान से दूसरे स्थान जाने की कोशिश में लगे रहेंगे। इस प्रकार उनके बीच की दूरी जो है वो बढ़ती जाएगी। उसे ही हम बोलते हैं कौन सी दूरी, उन्हें हम बोलेंगे अंतरा, अंतरा परमाणविक दूरी। मतलब विभिन्न परमाणुओं के बीच जो दूरी होती है या औसत दूरी के रूप में हमने बात किया, तो जैसे आप उसे ताप प्रदान या जैसे आप उसे ऊष्मा प्रदान करते हैं तो उस उनके ताप में हो, उसमें उनके ताप में वृद्धि होती है। इस ताप में वृद्धि जो होती है वो उनके स्थितिज ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में परिवर्तित करे, जो ऊष्मीय ऊर्जा उन्हें मिली हुई थी। इस प्रकार उनके बीच जो आकर्षण बल का मान कम होते जाता है परमाणविक रूप से, और इस प्रकार उनके बीच की दूरी जिसे हम अंतरा परमाणविक दूरी कहते हैं उसका मान भी यहाँ पर बढ़ता चला जाता है। अब औसत दूरियों के रूप में उसकी बात करते हैं तो ताप वृद्धि के साथ इस प्रकार हम किसी भी पदार्थ के लिए बात करें, ये द्रव के लिए भी सत्य होगा और गैस के लिए भी ये सत्य ही होगा। तो जो ताप वृद्धि के साथ साम्य अंतरा मतलब परमाणुओं के बीच अंतरा परमाणविक दूरी होती है, परमाणविक दूरी में वृद्धि होती है। यही प्रश्न हमसे पूछा गया था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।